गाइस आज के इस वीडियो में जो चीज़ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ वो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मैं आप लोगों को बता दूँ कि ये one of the most important videos है जहाँ पर हम लोग बात करेंगे polymorphism की। तो क्या है इस वीडियो में ऐसा जो मैं आप लोगों को इतना एम्फसाइज करने को बोल रहा हूँ? यहाँ पर आप लोगों को इस वीडियो को देखने के बाद polymorphism समझ में आ जाएगा कि क्या है polymorphism. इतना ज़्यादा डिफिकल्ट बना के इसको समझाया जाता है कि मैं आप लोगों को एकदम इसको क्लियर करके बता दूंगा। ये हमारा फिफ्टी नाइन्थ वीडियो है, तो ये हमारा जावा कोर्स का फिफ्टी नाइन्थ वीडियो है। तो ये 58 वीडियोस हमने ऑलरेडी देख लिए। अब फिफ्टी नाइन्थ वीडियो यहाँ पर मैं आ, सबसे पहले इसको खोल लेता हूँ और खोलने के बाद इसमें एक फ़ाइल बनाता हूँ जो कि होगी C W H underscore fifty nine, C W H underscore fifty nine, और मैं इसका नाम रखना चाहूँगा polymorphism. और ये आप लोगों को polymorphism को बिल्कुल अच्छी तरह से समझा देगा। मैंने आप लोगों को ऑलरेडी polymorphism के बारे में थोड़ा बहुत बताया था, बट इस वीडियो के बाद आप लोगों को ढंग से समझ में आ जाएगा, क्योंकि अब हमने वो प्री रिक्विजिट्स कंप्लीट कर लिए हैं जो कि आप लोगों को polymorphism समझने के लिए चाहिए थे। मान लो मेरे पास एक क्लास है, मैं अपना पुराना वाला एग्जाम्पल जो है स्मार्टफोन वाला, उसको मैं एकदम ऐसे के ऐसे ही रखूँगा और इसी से आप लोगों को एक्सप्लेन करूँगा कि क्या है polymorphism. देखो यहाँ पर नोट्स में मैंने एक बात लिखी हुई है कि आप लोग यहाँ पर डायनामिक मेथड डिस्पैच यूज़ कर सकते हैं इनहेरिटेंस में। अब आप लोग इस सिनेरियो को देखो ज़रा, यहाँ पर क्या हो रहा है। हमारे पास एक सेलफोन था, उससे एक स्मार्टफोन हमने बनाया इनहेरिट करके, और हमने कहा कि ये स्मार्टफोन सेलफोन को इनहेरिट करने के साथ साथ जीपीएस, कैमरा, मीडिया प्लेयर, इन सारे Interfaces को भी इम्प्लीमेंट करता है। यानी कि this smartphone is a cellphone which can act as GPS, camera and media player. ये स्मार्टफोन एक सेलफोन है जो कि जीपीएस, कैमरा और मीडिया प्लेयर का बर्ताव कर सकता है। यही polymorphism है कि एक चीज़ उसकी अलग-अलग फॉर्म। मान लो कि आप लोग अपने घर में हो और आपकी मम्मी कहती है कि यार किचन की सफाई कर दो, बहुत गंदा हो गया है। आपका अपना घर है, ऑब्वियसली आप लोग किचन की सफाई कर सकते हो, नथिंग रॉन्ग इन that. आप लोग उसकी सफाई करते हो, मैं भी करता हूँ। आप लोग उस टाइम पे कौन हो? आप लोग एक क्लीनर हो। जब आप लोग को कोई बोलता है कि यार मुझे ड्रॉप कर दो मेरे कॉलेज में, मान लो आपके घर में कोई भी आपका भाई वगैरह बोलता है कि यार मुझे जाना है, मेरा एग्जाम है, मुझे ड्रॉप कर दो, तो आप एक ड्राइवर का काम करते हो। जब आप प्रोफेशनली मान लो सॉफ्टवेयर इंजीनियर के तौर पे काम कर रहे हो और अपनी कंपनी में कुछ काम करते हो, तो आप लोग एक प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो। और मे बी आप लोग कोई कोर्स वगैरह कर रहे हो और एट द सेम टाइम तो आप एक स्टूडेंट हो, या फिर मान लो कि आप कोई और काम कर रहे हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप लोग मान लो खाना वगैरह बना रहे हो घर में, तो आप लोग एक कुक हो। तो एक ही इंसान इतने सारे फॉर्म्स उसके, आप यहाँ पर एक कुक भी हो सकते हो, आप यहाँ पर एक प्लम्बर भी हो सकते हो, आप एक क्लीनर भी हो सकते हो, सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी हो सकते हो।
तो इसी तरह से यहाँ पर स्मार्टफोन एक जीपीएस कैमरा और मीडिया प्लेयर के तौर पे काम कर सकता है। अब मान लो कि आप लोगों से किसी ने कहा कि यार मुझे पिक्चर लेनी है, मुझे कैमरा चाहिए, क्या आप उसको एक स्मार्टफोन थमा सकते हो? ऑब्वियसली आप उसको एक स्मार्टफोन थमा सकते हो यार, स्मार्टफोन का कैमरा भी कोई कम नहीं होता है आजकल। तो आप लोग उसको जब स्मार्टफोन थमाओगे तब आप लोग उसको क्या बोल के दोगे कि ये रहा कैमरा, या फिर ये रहा जीपीएस बोलोगे, या ये रहा स्मार्टफोन बोलोगे? आप में से कई लोग आर्ग्यू कर सकते हैं कि ये रहा स्मार्टफोन आप बोल सकते हो, बट अगर उस इंसान ने स्पेसिफिकली कैमरा मांगा है तो आप उसको स्मार्टफोन दे दो और बोलो ये रहा कैमरा, और उसमें कैमरा ऑन करके दे दो। तो जब आप उसको कैमरा दे रहे हो तो क्या आप चाहोगे कि वो उसको एक जीपीएस डिवाइस के तौर पर इस्तेमाल करे? ऑब्वियसली आप नहीं चाहोगे कि वो जीपीएस डिवाइस के तौर पर इस्तेमाल करे, और वो इंसान जीपीएस डिवाइस के तौर पर इसको इस्तेमाल करेगा भी नहीं, क्योंकि ये एक कैमरा है, ठीक है, अभी के लिए एक कैमरा है, है तो एक स्मार्टफोन बट एक कैमरा की तरह एक्ट कर रहा है। तो जब हम ऐसा चाहते हैं कि स्मार्टफोन को हम चाहते हैं कैमरा के तौर पे यूज़ करें, तो हम क्या करेंगे कि कैमरा रेफरेंस ले लेंगे और ऑब्जेक्ट स्मार्टफोन ले लेंगे। यहाँ पर मैंने जीपीएस का एग्जाम्पल ले रखा है कि भाई जीपीएस जी करके जीपीएस का एक रेफरेंस बना लो, यानी कि इंटरफेस का एक रेफरेंस बना लो, यानी कि आप कहो कि भाई जो जीपीएस है, जी एक जीपीएस है, एक्चुअल में वो स्मार्टफोन है बट वो एक जीपीएस है। जब आप किसी को अपना स्मार्टफोन कैमरा के तौर पर या म्यूज़िक प्लेयर के तौर पर देते हो तो है तो वो स्मार्टफोन नहीं ना, एक्चुअल में तो वो स्मार्टफोन है, बट जब आप अपने दोस्त को देते हो तो आपका दोस्त उसको किस काम में ले रहा है? वो सिर्फ मीडिया प्लेयर के काम में ले रहा है। और जब आप उसको गाना सुनने के लिए फ़ोन दे रहे हो और मान लो वो आपके नंबर चेक करने लगे, व्हाट्सएप मैसेजेस चेक करने लगे, आपको अच्छा लगेगा कि ऑब्वियसली अच्छा नहीं लगेगा। तो आप लोगों ने क्योंकि उसको गाने सुनने के लिए फ़ोन दिया है तो आप चाहोगे कि आप उसको रिस्ट्रिक्ट कर दो कि वो सिर्फ गाने ही सुने। आप उसको बोलोगे देखो भाई संतोष, तुम जो है इसमें मेरा कोई व्हाट्सएप वगैरह चेक मत करना, ना ही मेरी कॉल लॉग्स चेक करना, और फोटोज़ तो गलती से भी मत देख लेना, चुपचाप इसमें गाने सुनना, ठीक है। तो ऐसा करने के लिए जावा में आप क्या करते हो कि G P S G is equal to new smartphone ऐसे बना लेते हो। अब क्या होगा, क्योंकि रेफरेंस जीपीएस का है, आप लोग कोई और मेथड्स जो कि जीपीएस में नहीं है वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। और मैं आप लोगों को यहाँ पर ये चीज़ डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाना चाहता हूँ। मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि ये इंटरफेस वगैरह सब कुछ कॉपी कर लूँगा और ये तीनों के तीनों इंटरफेस यहाँ पर मैं और क्लासेस कॉपी कर लूँगा। और क्योंकि ये सेम पैकेज के अंदर है तो मैं क्या करूँगा कि आ, मैं यहाँ पर कंट्रोल वी लिख देता हूँ और मैंने इसको पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि मैं इनके नाम के आगे टू टू लगा दूंगा सबके आगे, क्योंकि एक ही पैकेज में दो नहीं हो सकते सेम नाम के इंटरफेस, इसलिए मैंने इसको टू टू करके अभी के लिए एरर को ठीक कर लिया, ठीक है। तो मैं my wifi two, my camera two, इन सब के आगे मैंने टू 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 लगा दिया है ताकि सब कुछ ठीक हो जाए, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ कि अगर मैं कैमरा का एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, सॉरी स्मार्टफोन का ऑब्जेक्ट और कैमरा का रेफरेंस, यानी कि मैं कहूँ कि माई कैमरा टू, मैं इसको कॉपी करता हूँ और मैं यहाँ पर लिखूंगा my camera two cam one is equal to new my smartphone two. My smartphone two, my smartphone two कौन सी क्लास है? ये वाली क्लास है जो इसी फाइल में मैंने बना रखी है, माई स्मार्टफोन टू। अब अगर मान लो मैं कहता हूँ कि कैम वन डॉट, और मैं यहाँ पर मान लो यूज़ करने की कोशिश करता हूँ वाईफाई के गेट नेटवर्क्स मेथड को, ठीक है, आप लोग को दिखाता हूँ, क्या आप कर सकते हो? नहीं कर सकते आप। अरे आपने तो कैमरा मांगा था ना, तो वाईफाई से आपका क्या मतलब, ये तो एक कैमरा है ना। तो आप लोग स्मार्टफोन को एक कैमरा के तौर पे जब इस्तेमाल करते हो, आपका वाईफाई से कोई मतलब नहीं है, आपका म्यूज़िक प्लेयर से कोई मतलब नहीं है, आपका जीपीएस से कोई मतलब नहीं है। आपने तो कैमरा मांगा ना, तो कैमरा के फंक्शंस यूज़ करो, रिकॉर्ड करो फोर के वीडियोस, कुछ भी करो। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर इसको कमेंट लगा के एक नॉट अलाउड कर देता हूँ, नॉट अलाउड, ठीक है। और ये नॉट अलाउड फॉर गुड, यानी कि आपके फ़ायदे के लिए इसको डिसअलाउ किया गया है कि भाई अगर कैमरा मांगा है तो कैमरा के फंक्शंस को यूज़ करो, वाईफाई के फंक्शंस को यूज़ क्यों नहीं करते। अब आप में से कई लोग कह सकते हो कि यार हम लोग को तो चाहिए वाईफाई के फंक्शन, एक ऑप्शन तो खुला रहना चाहिए ना हमारे लिए। ऑप्शन को कभी-कभी बंद करना भी अच्छा होता है, क्योंकि अगर ऑप्शन होगा तो आप वो मेथड्स यूज़ गलती से करोगे और गलती होगी, तो इससे अच्छा है कि डायरेक्टली यहीं पर आप लोगों को रोक दिया जाए, क्योंकि आप तो कैमरा यूज़ करना चाहते थे तो गेट नेटवर्क्स क्या हुआ, गेट नेटवर्क्स तो क्यों आप गेट नेटवर्क्स करोगे जब आपने कैमरा मांगा है और आपको स्मार्टफोन मिला है कैमरा के तौर पे, तो आप वाईफाई से तो आपको कोई मतलब ही नहीं है ना। तो उस तरह की चीज़ें जो है करने के लिए इस तरह का polymorphism आप लोग कर सकते हो। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर बता दूँगी, अगर आप लोग ये रिकॉर्ड फोर के वीडियो ये वाला फंक्शन चलाओगे तो ऑब्वियसली ये चल जाएगा। मैं आप लोगों को इस प्रोग्राम को रन करके भी दिखा देता हूँ। और जब आप रिकॉर्ड फोर के वीडियो करोगे तो ये देखो good morning recording in four K आ गया। आई थिंक मैंने रिकॉर्ड फोर के वीडियो के इम्प्लीमेंटेशन में कोई फंक्शन कॉल किया था, मैंने ग्रीट मेथड कॉल किया है और वो गुड मॉर्निंग यहाँ पर प्रिंट कर रहा है। मैंने प्राइवेट मेथड समझाने के लिए आप लोगों को पिछले के पिछले वीडियो में ये सब बताया था, but I hope you got the point कि क्यों हम लोग इस तरह से माई कैमरा टू का रेफरेंस और स्मार्टफोन का ऑब्जेक्ट बनाते हैं। भाई ऑब्जेक्ट वस्तु तो वो स्मार्टफोन ही है, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि इसका उपयोग करो एक कैमरे के तौर पर, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इस बात को कि this is a smartphone but please use it as a camera, ठीक है। ये आपको बोल के स्मार्टफोन पकड़ाया जा रहा है कि this is a smartphone but please use it as a camera, ठीक है। और मैं प्लीज़ भी हटा लेता हूँ, use it as a camera, वरना आपको एरर मिलेगा, ठीक है। अगर आप यूज़ नहीं करोगे तो आपको एरर मिलेगा। तो आप इसको वाईफाई के तौर पे यूज़ नहीं कर सकते। आपको ये स्मार्टफोन ये शर्त पे मिला है कि आप इसको कैमरा के तौर पे इस्तेमाल करोगे, क्योंकि रेफरेंस हमने यूज़ किया है कैम वन का। और प्रैक्टिकली इन सब चीज़ों का एंड्रॉयड डेवलपमेंट और भी Java में वेब ऐप्स वगैरह आप लोग बना रहे हैं, कोई लाइब्रेरी के साथ काम कर रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा आप लोगों को समझ में आएगा प्रैक्टिकली कि क्यों ये सब चीज़ें यूज़ करते हैं। बट I hope कि कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ पर आप लोगों के सामने बिल्कुल सही से रख दिया। तो इस केस में क्या होगा, अगर मैंने G P S G is equal to new smartphone रखा तो मैं यहाँ पर मेथड सिर्फ जी पी एस वाले इस्तेमाल कर पाऊँगा, स्मार्टफोन के मेथड इस्तेमाल नहीं कर पाऊँगा। जो और मेथड्स हैं जैसे कि कैमरा वाले, मीडिया प्लेयर वाले, या फिर आपके स्मार्टफोन के खुद के अपने, जैसे कि अगर आपको मैं दिखाऊँ स्मार्टफोन में आ, हमारे पास और भी मेथड्स हैं, गेट नेटवर्क्स को तो खैर मैंने ओवरराइड वगैरह कर रखा है। मान लो इसका अपना भी कोई मेथड होता, मैं एक इसमें सैम्पल मेथड डालता हूँ, पब्लिक वॉइड सैम्पल मैथ, ठीक है, और मैं सिंपली इसमें एक मैथ डाल दूंगा system dot out dot print L N करके। और अगर आप लोग इसको भी रन करने की कोशिश करोगे ना तो आप नहीं कर सकते, क्योंकि आपको दिया गया है एक कैमरा, तो इस सैम्पल मैथ जो है वो आप क्यों रन कर रहे हो, आपको अलाउड नहीं है, क्योंकि आपको तो कैमरा मिला है ना, ये तो स्मार्टफोन का मेथड है। तो यहाँ पर आप लोग स्मार्टफोन क्लास देखो, उसका मेथड है ये, तो आपको यहाँ पर एरर मिलेगा। ऑब्वियसली यहाँ पर रेड लाइन है तो एरर ही मिलेगा, ठीक है। तो ये भी नॉट अलाउड है, यहाँ पर लिख देता हूँ इसको भी, ठीक है। और मैं एक काम करता हूँ, मैं इसको नीचे ले आता हूँ कि नॉट अलाउड वाले दोनों को मैं साथ में रख देता हूँ, और जो अलाउड है उसको मैंने उसके बाद लिख दिया है। और अब मैं रन करूँगा तो ऑब्वियसली ये चल जाएगा, ठीक है। So I hope you got the point. और यहाँ पर G P S G is equal to new smartphone जब मैं कर रहा हूँ तो मैं सिर्फ जी पी एस के मेथड्स यूज़ कर सकता हूँ। अगर मैं smartphone S is equal to new smartphone कर रहा हूँ तो एस पे मैं सारे के सारे मेथड्स को यूज़ कर पाऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मैंने लिखा है can only use smartphone methods. In fact only लगाने की ज़रूरत नहीं थी, आप सारे मेथड्स को यूज़ कर सकते हो, अभी सेलफोन के मेथड्स को भी यूज़ कर सकते हो। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ से ओनली लगाने का कोई पॉइंट नहीं था वैसे, बट नोट्स में मैं कभी-कभी लिख दिया, मैंने थोड़ी बहुत गलती मैं कर देता हूँ, but this is not a mistake, but can use smartphone methods. बात यह है कि आप स्मार्टफोन के सारे मेथड्स यूज़ कर सकते हो, सेलफोन के मेथड्स भी यूज़ कर सकते हो। आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ, अगर मैं यहाँ पर my smartphone two, my smartphone two S is equal to new my smartphone two करके एक ऑब्जेक्ट बनाऊं तो एस पर मैं सारे के सारे मेथड यूज़ कर सकता हूं। मैं सैम्पल मैथ यूज़ कर सकता हूं, मैं इसको रिकॉर्ड फोर के वीडियो यूज़ कर सकता हूं, रिकॉर्ड वीडियो यूज़ कर सकता हूं और गेट नेटवर्क्स यूज़ कर सकता हूं, और ये सब चल जाएंगे, ठीक है।
आप लोगों को चला के दिखा देता हूँ। और उसी के साथ साथ मैं इसकी जो सुपर क्लास है, यानी कि इसके जो पापा हैं माई स्मार्टफोन टू के, जो कि सेल फोन है, उनके भी मैं मेथड्स कॉल कर सकता हूँ गिवन कि मैं उनको सही सिग्नेचर में कॉल करूँ। जैसे कि अगर मैं इसको कॉल नंबर को ऐसे कॉल करूँगा तो ऑब्वियसली ये बोलेगा कि यार कॉल नंबर में मुझे एक नंबर भी चाहिए। मान लो मैंने एक नंबर डाल दिया, अब मैं इसको अगर रन करूँ कुछ इस तरह से तो ये कह रहा है इंटीजर नंबर टू लार्ज। अभी के लिए मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ। एक्चुअली वो जो बहुत बड़ा नंबर था वो इंटीजर के हिसाब से बहुत बड़ा हो गया था, बट अब अगर मैं इसको रन करूँ तो ये चल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखो सारे के सारे मेथड्स चल गए हैं कि भाई रिकॉर्डिंग इन फोर के, और आई थिंक रिकॉर्ड वीडियो में भी मैंने रिकॉर्डिंग इन फोर के डाल दिया। रिकॉर्ड वीडियो में टेकिंग स्नैप डाला है मैंने, I don't know why, but you got the point यार कि ये फंक्शन चल रहा है, ये रिकॉर्डिंग इन फोर के वाला तो चल ही रहा है। और ये मैंने इसके लिए कैमरा वन के लिए लिखा था, कैम वन के लिए मैंने डाला था रिकॉर्ड फोर के वीडियो, तो इसलिए ये वाला जो रिकॉर्डिंग इन फोर के ये इसके करस्पॉन्डिंग है। फिर उसके बाद ये सारे के सारे मेथड्स चल रहे हैं। आई होप कि आप लोगों को polymorphism इस वीडियो के बाद अच्छे से समझ में आ गया। Implementing an interface forces method implementation. आपने एक इंटरफेस को इम्प्लीमेंट किया तो आप कुल मिला के ये बोल रहे हो कि भाई इसके सारे के सारे मेथड्स को आपको डिफाइन करना है, इम्प्लीमेंट करना है, ठीक है। इतना ही आप लोगों ने बोला है। यानी कि अगर आप जीपीएस इंटरफेस को इम्प्लीमेंट कर रहे हो तो आप लोग बोल रहे हो कि भाई जीपीएस में जितने मेथड्स डिफाइंड हैं उन सबको इम्प्लीमेंट करो और डिफाइन करो। कैमरा में जितने भी मेथड्स हैं इस इंटरफेस में उनको सबको डिफाइन करो और मीडिया प्लेयर को भी डिफाइन करो। लेकिन अगर आप ऑब्जेक्ट ले रहे हो स्मार्टफोन का और रेफरेंस ले रहे हो इनमें से किसी एक का, तो जिसका रेफरेंस आप ले रहे हो आप उसी के द्वारा प्रदान किए हुए मेथड्स, यानी कि जो जो मेथड्स उसमें लिस्टेड हैं उन्हीं मेथड्स को आप यूज़ कर पाओगे। ये होता है polymorphism. सो आई होप कि ये चीज़ आप लोगों को क्लियर हो गई है और मैंने जो है आप लोगों को polymorphism यूजिंग Interfaces अच्छी तरह से समझा दिया है। मैं आप लोगों को इस वीडियो के बाद सारे के सारे जो चैप्टर नोट्स हैं वो जिप करके देने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने बोला ये चैप्टर मिसिंग है, वो चैप्टर मिसिंग है। अ, मैंने इधर उधर डाले हुए हैं। जब मैं चैप्टर एंड करता हूँ तब मैं एक्चुअली डालता हूँ। कुछ लोग वीडियोस को बीच में देखते हैं तो उनको लगता है कि मैंने जो चैप्टर के नोट्स हैं वो इधर उधर डाले हुए हैं। मैंने सिस्टमेटिक डाले हुए हैं, जैसे चैप्टर एंड होता है मैं नोट्स देता हूँ। तो अगर आप इस प्लेलिस्ट को फॉलो कर रहे हैं तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। बट अगेन मैं फिर से आप लोगों की सुविधा के लिए क्या करूँगा, इस वीडियो में एक लिंक दे दूंगा जिसमें क्या होगा कि एक जिप फाइल होगी और वो जिप फाइल में सारे के सारे चैप्टर के नोट्स होंगे। एंड प्लीज़ मुझे कमेंट करके ये मत बोलना कि जिप फाइल को कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं और मेरे फ़ोन में जिप फाइल नहीं खुल रही है, नॉट सपोर्टेड एरर आ रहा है। प्लीज़ उन सब प्रॉब्लम्स को मैं रिक्वेस्ट करूँगा आप लोगों से खुद से आप सॉल्व करें। आप लोग इंटरनेट पर जाओ यार, उस पर देखो डाल के कि कैसे आपके फ़ोन के लिए एक अनजिपर एप्लीकेशन कैसे इंस्टॉल करते हैं जो कि आप लोग ही जिप फाइल्स को अनजिप करेगी, या फिर आप लोग अपने दोस्त के कंप्यूटर में अगर आपके पास नहीं है एक लैपटॉप या कंप्यूटर तो आप अपने दोस्त के पास जाके उससे अनजिप करवा के ले आओ यार, कितना टाइम लगता है, और वो आप लोगों के फ़ोन में डाल के दे देगा। यूएसबी केबल सबके पास होता है। आई होप कि आप लोगों के पास अगर एक ठीक ठाक स्मार्टफोन है तो उसमें यार अनजिप तो आप फाइल्स को कर ही सकते हो। अ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.